NATION'S PRIDE, chapter number 11, D words. First one, nation, N A T I O N, nation. Nation का मतलब होता है राष्ट्र। Second one is pride, P R I D E, pride. Pride का मतलब होता है गर्व। Third one is country, C O U N T R Y, country. Country का मतलब होता है देश। Fourth one is brave, B R A V E, brave. Brave का मतलब होता है बहादुर। Fifth one is childhood, C H I L D H O O D, hood. Childhood, childhood का मतलब होता है बचपन। Six one is martyrs, M A R T Y R S, martyrs. Martyrs मतलब कि शहीद। Seventh one is statue, S T A T U E, statue. Statue का मतलब होता है प्रतिमा। Eighth one is remove, R E M O V E, remove. Remove मतलब निकाल देना। Ninth one is slavery, S L A V E R Y, slavery. Slavery मतलब गुलामी करना। Tenth one is favour, F E R V O U R, fervour. Fervour का यहाँ पर बच्चों मतलब होता है उत्साह और हम बोल सकते हैं जोश। Chapter number 11, NATION'S PRIDE. तो बच्चों नेशन का मतलब होता है देश और प्राइड का मतलब होता है गर्व। उसके बाद लिखा है read. Vatsa and Ayushi were watching TV. Vatsa और आयुषी क्या कर रहे थे? टीवी देख रहे थे। Just then Ketul and Honey came back from the temple with grandma. तभी केतुल और हनी है वो अपनी दादी के साथ आते हैं घर में। कहाँ से? मंदिर से। Grandma asked Vatsa and Ayushi, what are you watching in the TV? की ग्रैंडमा ने पूछा दोनों से कि आप टीवी में क्या देख रहे हो? Do you know about him? क्या आप इसके बारे में जानते हो? तो वत्सा जवाब देती है, yes this is about fearless Azad की हाँ ये स्टोरी है किसके बारे में? फियरलेस आजाद के बारे में। ग्रैंडमा, अब ग्रैंडमा क्या बोलती है? Fearless Azad name was Chandrashekhar की जो ये फियरलेस आजाद है उसका नाम क्या था? Chandrashekhar. Since childhood he was brave की बचपन से ही वो कैसे थे? ब्रेव। ब्रेव का मतलब होता है बहादुर। He sacrifice for the freedom of the country कि उन्होंने सेक्रीफाइस मतलब कि कुर्बानी दी हमारी देश की आजादी के लिए। Ketul and Honey you also watch this film की आप दोनों भी ये फिल्म देखो, ऐसा दादी बताती है। Afterwards I shall tell you the story of one such fearless child की उसके बाद मैं आपको एक फियरलेस चाइल्ड के बारे में स्टोरी बताऊंगी। तो फिर यहाँ पर क्या लिखा है? Story. Grandma see this picture and listen की ये पिक्चर देखो और ये सुनो।
तो बच्चों, ये फर्स्ट पिक्चर है, उसमें हमें क्या दिखाई दे रहा है कि एक लड़का है, उसने एक रेड कलर का शर्ट पहना हुआ है और उसके कंधे के ऊपर बैग है और वो रेलवे ट्रैक से यहाँ पर गुजर रहा है। तभी उसने क्या देखा कि यहाँ पर जो ये रेलवे ट्रैक है वो क्या है, टूट गया है। देखो बच्चों, यहाँ पर पिक्चर में दिखाई दे रहा है। फिर वो सोचता है कि अब ट्रेन गुजर रही है तो क्या होगा। तो फिर हम सेकंड पिक्चर में देखते हैं। तो सेकंड पिक्चर में हमें दिखाई दे रहा है कि वो लड़का क्या करता है, अपना रेड कलर का शर्ट है वो निकाल कर वो फ्लैग करता है, इसे लहराता है। तो उससे क्या होता है, यहाँ से ट्रेन आती है, वो क्या हो जाती है, यहाँ पर स्टॉप हो जाती है। बच्चों, ये थर्ड पिक्चर है, उसमें हम देख रहे हैं कि जो ट्रेन का गार्ड है वो इस लड़के से बातचीत करता है और जानता है। फिर ये लास्ट पिक्चर है, फोर्थ पिक्चर, उसमें क्या हमें दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन है, इस बच्चे को क्या दे रहा है, एक प्राइज दे रहा है। तो बच्चों, इस पिक्चर से ही आप समझ गए होंगे कि स्टोरी क्या कहना चाहती है। ऑब्जर्वेशन, तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं बच्चों, उसके आंसर आपको लिखने हैं। First, what do you see in the first picture, कि आपने फर्स्ट पिक्चर में क्या देखा। तो बच्चों, हमने ऑलरेडी फर्स्ट पिक्चर में क्या देखा है उसके बारे में डिस्कस कर लिया है, आपको उसका आंसर लिखना है। Second, what is the child doing in the second picture, कि सेकेंड पिक्चर में ये चाइल्ड है वो क्या करता है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, why has the train stood still in the second picture, कि सेकेंड पिक्चर में ये ट्रेन है वो स्टूड मतलब कि खड़ी कैसे हो गई। उसके बाद है, why is the guard congratulating the child, कि गार्ड है वो चाइल्ड को क्यों कॉन्ग्रेचुलेट करता है। उसके बाद है, what would you do if you were in the place of that child, कि आप इस बच्चे की जगह पर होते तो आप क्या करते। Discussion, place of the event. बच्चों, अगर आपने कोई ऐसी स्टोरी सुनी है या आपने कोई देखी है कोई ऐसा इंसिडेंट, तो उसके बारे में उस प्लेस का नाम लिखना है। और यहाँ पर क्या लिखा है, नोट ऑन द इवेंट, और जो इवेंट हुआ था उसकी यहाँ पर नोट लिखनी है। बच्चों, ये नेक्स्ट पेज पर भी आपको सेम लिखना है। क्या है, discussion, place of the event, कोई दूसरा इवेंट जो आपने देखा हो या सुना हो, आप अपने पेरेंट्स की भी हेल्प ले सकते हैं। तो फिर क्या लिखा है, memorable characters of the event, note on the event, की इवेंट क्या हुआ था, note about the event. Read, learn about the historical events that occurred around you, कि आपके अराउंड यू मतलब कि आपके आसपास जो हिस्टोरिकल इवेंट्स हुए उसके बारे में भी जानिए और पढ़िए। In those events there must be talk about martyrs too, कि उस इवेंट्स में बात होनी चाहिए मार्टियर्स के भी बारे में। तो बच्चों, मार्टियर्स का मतलब होता है शहीद।
A martyr is one who dies for the pride of his village, city और कंट्री। कि मार्टियर कौन होता है? जो मर जाता है या शहीद हो जाता है। किसके लिए? अपने विलेज के लिए, सिटी के लिए या अपने देश के लिए। तो बच्चों यहाँ पर हमें देखो पिक्चर दिखाया गया है, क्या लिखा है? Martyr late Poonam Chand Jaishankar Pandya, born 1905, died 1948। और यहाँ पर क्या है? स्टोरी ग्रैंडमा बताते हैं। I shall tell you about the martyr Poonam Chand Pandya. तो ग्रैंडमा बताती है स्टोरी किसके बारे में? जो मार्टियर है उनका नाम क्या है? पूनम चंद पंड्या, उनके बारे में। It was the time when the Britishers were ruling in Meghraj village of Sabarkantha district. ये कब की बात है? जब ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे इंडिया में। और कहाँ पर? मेघराज विलेज है, कहाँ पर? साबरकांठा डिस्ट्रिक्ट में। Where every year the festival of Holi was celebrated with great fervour. जहाँ पर हर साल होली सेलिब्रेट की जाती है विद ग्रेट फेवर। बच्चों फेवर का मतलब होता है उत्साह से, मतलब जोश से। Here the Britishers had a bad law. यहाँ पर एक ब्रिटिशर्स का बहुत बैड मतलब कि बहुत बुरा एक लॉ था। लॉ का मतलब हम बोल सकते हैं कानून। The Britishers officers would make a statue name Lajji which would be of a man not wearing any clothes. तो यहाँ पर क्या करते थे ब्रिटिशर्स ऑफिसर्स? एक स्टैच्यू बनाते थे और उसका नाम क्या देते थे? लज्जी। और वो एक मैन का होता था जिन्होंने क्लोथ्स पहने नहीं होते। The statue would be put up in the village centre. और विलेज का जो सेंटर था वहां पर वो ये स्टैच्यू को रखते थे। It was made compulsory for the villagers to move around the statue on the day of Holi. और एक कंपलसरी एक लॉ बनाया गया विलेजर्स के लिए कि उनको सारे विलेजर्स को होली के दिन वो स्टैच्यू के आसपास क्या करना है? मूव करना है, एक चक्कर लगानी है। Once the youth of the village got together, तो एक दिन क्या होता है, ये विलेज के सारे जो यूथ होते हैं वो इकट्ठा होते हैं, सब मिलते हैं। They were brought together by a young man called Poonam Chand Pandya. उनको सबको एक साथ किसने किया था? पूनम चंद पंड्या ने। The British officers got the statue made and went away. तो ये ब्रिटिश ऑफिसर्स ने क्या किया? स्टैच्यू को बनाया और वो फिर लोग वो लोग सब चले गए। At night Poonam Chand and his friends broke the statue. और उस रात क्या करते? पूनम चंद और उसके सारे फ्रेंड्स मिलकर इस स्टैच्यू को तोड़ देते हैं। नेक्स्ट डे मतलब कि दूसरे दिन, when everybody came there to follow the rule by the Britishers, there was no statue. दूसरे दिन सब लोग आते हैं जो ये ब्रिटिशर्स का रूल है वो फॉलो करने के लिए, लेकिन वहां पर आते हैं और देखते हैं तो वहां पर स्टैच्यू होता ही नहीं है। When the officers inquired, Poonam Chand Pandya accepted his offence. कि नेक्स्ट डे क्या होता है, ऑफिसर्स इंक्वायर करते हैं कि ये काम किसने किया, तो पूनमचंद पंड्या है वो एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ ये अपराध मैंने किया है। बच्चों ऑफेंस का मतलब होता है अपराध। तो कोर्ट रैन द केस, फिर उसके ऊपर क्या हुआ, केस लगा। पूनमचंद वॉज सेंटेंस, तो सेंटेंस का मतलब क्या होता है कि हाँ उसको पनिशमेंट मिली। तो उस क्या होता है उसके बाद देखते हैं, the law of British slavery was removed. फिर उसके बाद क्या होता है, जो ये ब्रिटिशर्स का लॉ था ये स्लेवरी का, स्लेवरी का मतलब होता है गुलामी का, वो निकाल दिया गया। Poonamchand took part in the fight of non cooperation against the foreign government. कि पूनमचंद ने बहुत सारे ऐसे फाइट जो थे नॉन कॉपरेशन के ब्रिटिशर्स के सामने, फॉरेन गवर्नमेंट के सामने, उसके सामने लड़ाई की। In order to free the country, ताकि क्या हो, कंट्री हमारा फ्री हो, कंट्री को आज़ादी मिले। Poonamchand went to the jail several times. Poonamchand बहुत बार जेल में गए। To remember this patriot his statue is there in Shri P C N high school even today. आज भी ये पेट्रियट को याद करने में एक स्टैच्यू बनाया गया है। कहाँ पर? P C N high school है वहाँ पर, आज भी अभी तक वो है वहाँ पर। To keep his name immortal a road in the city is also name, कि उनकी याद में एक सिटी के अंदर एक रोड के ऊपर उनका नाम दिया गया है। और क्या लिखा है, freedom fighter Poonamchand Pandya road.